Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं shweta sharma आपको आज raag Bhimpalasi का 20 स्वरों तक स्वर विस्तार कराने वाली हूँ। ये टॉपिक Class 11th में Term 2 में क्वेश्चन नंबर 5 में आने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं राग का 20 स्वरों तक स्वर विस्तार। raag Bhimpalasi के परिचय में आपने आरोह, अवरोह और पकड़ तो करी ही है। नीसा गमा प नि सा, सा नि धा प मग रे सा, नि सा म मग प मग मग रे सा, तो ये आपने लर्न की हुई है raag Bhimpalasi में। तो बच्चे कंफ्यूज हैं कि इसका 20 स्वरों तक विस्तार किस प्रकार से करें, तो आपको इसके लिए कुछ भी अलग से लर्न करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसके आरोह हमने याद किया है नी सा ग म प नि सा, तो हम 20 स्वरों तक विस्तार के लिए हम पहले ऊपर हेडिंग डालेंगे और इसका आरोह, अवरोह और पकड़ लिखते जाएंगे। हमेशा ध्यान रखना है जो उसके वर्जित स्वर हैं और जो उसके कोमल स्वर हैं, मीन्स अंडरलाइन वाले जो स्वर हैं वो ज़रूर लगाने होते हैं, अदरवाइज़ आपका राग चेंज हो जाता है, नहीं तो उसमें आपके मार्क्स भी कट होते हैं। अंडरलाइन अगर आप नहीं करेंगे तो मार्क्स कट होंगे। तो इसमें है गा और नी स्वर कोमल, तो मीन्स जहाँ भी गा और नी स्वर होंगे वो अंडरलाइन होंगे। तो हम इसका आरोह लिखेंगे नी सा ग म प नी सा। इसका आरोह और अवरोह हम लिखते जाएंगे। मैंने आरोह और अवरोह लिख लिया है, अब इसका पकड़ लिखेंगे। ये देखिए हमारे इसके raag Bhimpalasi के स्वर हो गए हैं। तो आपने क्या किया है, इसमें आरोह, अवरोह और पकड़ एक साथ लिख दिया है, तो आपके ये 20 स्वर हो जाएंगे। तो इस प्रकार से 20 स्वर तक विस्तार हम कर सकते हैं। दूसरा तरीका है, अगर आप आरोह और अवरोह जानते हैं इसका क्या है और पकड़ आप भूल गए हैं, तो उसके लिए क्या करेंगे, बच्चे कहते हैं कि इसमें स्वर हमारे कम पड़ जाते हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम इसके आरोह के जो स्वर हैं वो डबल कर देंगे या अवरोह के स्वर डबल कर देंगे या आरोह और अवरोह दोनों के स्वर डबल करते जाएंगे और उसका 20 स्वरों तक विस्तार हो जाएगा। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 स्वर बैठते हैं। या तो हम इसके आरोह के स्वर डबल कर देंगे, नी नी सा सा ग ग म म प प नी नी सा, सानी धापा मगा रे सा। तो इस प्रकार से आपका ये आरोह और अवरोह से मिलकर भी आप इसका बीस स्वरों तक विस्तार कर सकते हैं। अदरवाइज आप आरोह अवरोह और पकड़ एक साथ लिख दीजिए तो भी आपका बीस स्वर हो जाएंगे। बच्चों को ऐसा नहीं करना है कि आपको कहीं भी बीच में छोड़ दोगे, नहीं, आपको पूरे स्वर एक साथ लिखेंगे तो उसके बाद ही आपका ये कंप्लीट माना जाएगा। तो इस प्रकार से हमने आज किया raag Bhimpalasi का बीस स्वरों तक स्वर विस्तार। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।